नमस्कार फ्रेंड, मैं आपका अपना राहुल आर के लव टीचर में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों आज मैं आपके लिए एक नई वीडियो लेके आया हूं। ये वीडियो आपके लिए बहुत ही खास और स्पेशल होने वाली है। दोस्तों आज की वीडियो में आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है अपना रिलेशनशिप उसको Tutne se बचा सकते हैं। दोस्तों एक टाइम होता है जब हमारा रिलेशनशिप स्टार्टिंग में जो अच्छे से चलते रहता है, लेकिन एक टाइम आता है जब हमारा रिलेशनशिप वीक हो जाता है और उसमें लड़ाई झगड़े होने लगते हैं और हो सकता है हमारा रिलेशनशिप जो है वो टूटने के कगार पे आ जाता है। तो आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने रिलेशनशिप को Tutne se kaise बचा सकते हैं। तो चलिए आज की वीडियो जो है बिना टाइम वेस्ट के स्टार्ट करते हैं। इस वीडियो में आपको कुछ चीज़ें बताऊंगा जिससे आप अपने रिलेशनशिप को Tutne से बचा सकते हैं। तो चलिए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों पहली चीज़, दोस्तों अपने पार्टनर को किसी भी चीज़ के लिए, किसी भी काम के लिए आपको एक वैलिड रीज़न बताना होगा। सपोज आप जो है अपने फ्रेंड से बात कर रहे हैं और उसी बीच में आपके पार्टनर का कॉल आता है। तो देखिए कॉल आया, अब आप जो है उसको रिप्लाई नहीं कर पा रहे हैं क्योंकि आप अपने फ्रेंड से इंपॉर्टेंट काम काम पे बात कर रहे हैं। तो यहाँ पे आपके पास एक वैलिड रीज़न है। तो आपको क्या करना है, जैसे आप उसको रिटर्न कॉल करोगे तो आपका पार्टनर जो है आपके ऊपर थोड़ा सा गुस्सा करेगा, हो सके तो वो भड़क भी जाएगा क्योंकि वो बहुत बार कॉल किया और आप उसकी कॉल का रिप्लाई नहीं कर पाए हो, इंपॉर्टेंट काम पर बात कर रहे थे। तो यहाँ पर अब आपको क्या बोलना है, आपको उस उसका रीज़न देना है, वैलिड रीज़न देना है कि उसको समझाना है प्यार से। ये नहीं कि आप भी उसके ऊपर भड़क जाओ, उसको बोलना है कि हाँ मैं अपने फ्रेंड से बात कर रहा था, मेरे को ये इंपॉर्टेंट काम था इसीलिए मैं आपके कॉल का रिप्लाई नहीं कर पाया करके आपको उसको प्यार से समझाना है। अब ये नहीं कि आपका पार्टनर जो है आपके ऊपर गुस्सा कर रहा है तो आपको भी उसके ऊपर गुस्सा करना शुरू कर देना है। इससे क्या होगा, अगर आप भी गुस्सा करेंगे तो वहाँ पर जो है लड़ाई हो जाएगा, बहुत बड़ा लड़ाई हो जाएगा और हो सकता है इससे रिलेशनशिप टूट भी सकता है। तो आपको क्या करना है, आपको वहाँ पे वहाँ पे प्यार से समझाना है और एक वैलिड रीज़न देना है। इससे क्या होगा, आपका जो रिलेशनशिप वो टूटने से बच जाएगा। तो इस तरीके से आप जो है अपने रिलेशनशिप को टूटने से बचा सकते हैं। तो दोस्तों दूसरी बात, दोस्तों रिलेशनशिप में कुछ प्रॉब्लम आ जाता है, कुछ परेशानियां आ जाती है, तो उस परेशानियों से भागिए मत, बल्कि उसको फेस कीजिए। देखिए आप जो है परेशानी के चक्कर में अपना रिलेशनशिप ख़राब करेंगे तो वो ज़्यादा अच्छा नहीं रहेगा। तो इससे क्या है, आपको कुछ प्रॉब्लम है, कुछ डाउट है, कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग है, तो उसको अपने पार्टनर के साथ बैठकर उसको क्लियर कीजिए। इससे आपका रिलेशनशिप जो है वो टूटने से बच जाएगा। और उस प्रॉब्लम के चक्कर में अगर आप अपना रिलेशनशिप ख़राब करते हैं तो वो गलत है। आपको उस प्रॉब्लम को खोजना है, उस मिसअंडरस्टैंडिंग को क्लियर करना है। तो इसके लिए आपको अपने पार्टनर से अच्छे से बात करना और मिसअंडरस्टैंडिंग को क्लियर करना है। इससे आपका रिलेशनशिप जो है वो टूटने से बच जाएगा। तो प्रॉब्लम का सामना कीजिए, उसको फेस कीजिए, ना कि उससे भागिए। इससे आपका रिलेशनशिप काफ़ी मजबूत हो जाएगा और टूट टूटने से बच जाएगा। दोस्तों तीसरी बात, दोस्तों आपको जो है अपने पार्टनर के ऊपर भरोसा करना होगा। आपको छोटी छोटी बातों के लिए उससे लड़ाई झगड़ा नहीं करना है। देखो उससे क्या होता है, आपका जो रिलेशनशिप है उसमें लड़ाई झगड़ा होगा, प्रॉब्लम क्रिएट होगा, फिर अचानक से रिलेशनशिप टूटने के कगार पे आ जाएगा। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, आपको जो भी प्रॉब्लम है उसको बैठ के आपको शांति से जो है उसको आपस में एक दूसरे में डिस्कशन करके उसको क्लियर कर लेना है। तो जो भी डाउट रहेगा उसको आपस में पहले क्लियर कर लीजिए, क्योंकि ये छोटा छोटा डाउट है वो क्या है, शक का कारण बनता है। और जब आप शक करने लग गए तो आपका रिलेशनशिप जो है वो ज़्यादा दिन का मेहमान नहीं रहता है, वो कभी भी टूट सकता है। तो इसीलिए शक ना हो, इसके लिए आप जो है आपस में एक दूसरे से बैठ के एक दूसरे का जो प्रॉब्लम है, जो भी बात है, जो प्रॉब्लम है उसको क्लियर कीजिए जड़ से। इससे आपका रिलेशनशिप जो है वो टूटने से बैठ जाएगा, बच जाएगा। तो यहाँ पे क्या है, अंडरस्टैंडिंग जरूरी है। तो आप जो भी प्रॉब्लम हो रहा है उसको साथ में बैठ के उसको क्लियर कीजिए, तभी आपका रिलेशनशिप जो है वो टूटने से बच जाएगा। चौथी बात दोस्तों, अगर किसी बात को लेकर आपके बीच में लड़ाई झगड़ा हो रहा है या मिसअंडरस्टैंडिंग है तो यहाँ पे क्या है, सामने वाला आपके ऊपर बहुत गुस्सा कर रहा है, आपका जो पार्टनर है वो आपसे बहुत गुस्से में है। तो यहाँ पे क्या करना है, आपको भी लड़ने झगड़ने में नहीं लग जाना है। यहाँ पे समय के अकॉर्डिंग काम करना है। आपको क्या करना है, अगर सामने वाला आपका पार्टनर बहुत ज़्यादा गुस्से में है तो आपको कूल रह के उस सिचुएशन को समझना है और वहाँ पे हो सके तो आपको सॉरी भी बोल देना है। अब आप ये सोचोगे कि सॉरी बोलेंगे तो मैं झुक रहा हूँ, ऐसा बात नहीं है दोस्तों। यहाँ पे क्या है, आप सॉरी बोल देते हो तो आपको रिलेशनशिप जो है टूटने से बच जाएगा। तो समय के अकॉर्डिंग काम कीजिए। जब सामने वाला पार्टनर इतने गुस्से में है तो आप भी गुस्से में होकर लड़ाई झगड़ा करके रिलेशनशिप को काहे ख़राब कर रहे हो? क्योंकि भाई रिलेशनशिप अगर बिगड़ जाता है, टूट जाता है तो बाद में अपने खुद को ही दुख होता है और बाद में सोचते हैं, बाद में पछताते हैं, तो कोई मतलब का नहीं है। तो यहाँ पे थोड़ा सा झुक जाने से कोई प्रॉब्लम नहीं होता है भाई। तो रिलेशनशिप को बचाने के लिए थोड़ा सा झुक जाए, थोड़ा सा सॉरी बोल दे तो इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। क्योंकि सामने वाला पहले से भड़का हुआ है तो वहाँ पे आप भी भड़कोगे तो रिलेशनशिप जो है वो अपने आप टूट जाएगा। तो यहाँ पे आपको कूल रहना है। तो यहाँ पे कूल रह के जो उस टाइम के सिचुएशन है उसको संभाल लेना है और रिलेशनशिप को टूटने से बचा लेना है। तो आप भी छोटा मोटा जो बात है उसके लिए आप सॉरी बोल सकते हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है। तो दोस्तों आज की वीडियो आपको अच्छी और यूज़फुल लगी तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए। अगर आपको लगता है ये वीडियो शेयर करने लायक है तो इसको अपने दोस्त यार में शेयर भी कर दीजिए जो ऐसी वीडियो देखते होंगे। और अगर आप मेरे चैनल पर नए होंगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए। और आपको किसी टॉपिक पे वीडियो चाहिए तो मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं या फिर इंस्टा के थ्रू भी मुझे बता सकते हैं। मैंने अपना इंस्टा आईडी जो है वो डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, तो वहाँ जाके मुझे फॉलो कर सकते हैं और उसमें कुछ भी डाउट होगा, कुछ प्रॉब्लम होगा, उसको मुझे मैसेज के थ्रू पूछ सकते हैं। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नई वीडियो में। Thanks for watching my video.